So what's up guys, तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को कुछ इसी टाइप की फोटो को एडिट करना सिखाने वाला हूं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, केवल लाइटरूम ऐप की मदद से और एक ही वीडियो के अंदर ना मैं आप लोग को इन दोनों टाइप की फोटो को एडिट करना सिखा दूंगा। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, तभी आप फोटो को एडिट कर पाएंगे। और वीडियो के एंड में आपका भाई ना इन दोनों टाइप की फोटो को वन क्लिक में भी एडिट करना सिखा देगा। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। उससे पहले आप अपनी गैलरी से ओरिजिनल फोटो को लीजिएगा और लेने के बाद सिंपली इसकी शेयर के आइकन पे क्लिक करके और इस फोटो को लाइटरूम के अंदर शेयर कर दीजिएगा। और मैं सीधे लाइटरूम ऐप को ओपन करता हूँ, वहाँ पे आपको सारी प्रोसेस बताता हूँ। सो व्हाट्सअप गाइस, जैसे ही आप लाइटरूम ऐप को ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली ऑल फोटोज के आइकन पे क्लिक करेंगे, अपनी फोटो को सिलेक्ट कर लेंगे और गाइस इसी फोटो को हम लोग एडिट करने वाले हैं और आपका भाई बहुत ही आसान तरीका बताएगा, तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले वाले स्टेप में गाइस हम लोग क्या करेंगे, साइड में ऐसे स्क्रॉल करेंगे। कर लेने के बाद सबसे पहले इसकी डिटेल्स के आइकन पे क्लिक करके इसकी शार्पनिंग की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 43% कर लेंगे और इसकी मास्किंग की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 52% कर लेंगे। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और इसकी नॉइस रिडक्शन की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 27% कर लेंगे और स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और इसकी कलर्स नॉइस रिडक्शन की वैल्यू को भी इंक्रीज करके प्लस साइड में 32% करके पूरा नीचे आ जाएंगे। और नीचे आने के बाद अगर आप अपने फेस को स्मूथ करना चाहते हैं ना, तो स्मूथनेस को आप 100% कर दीजिएगा। कर लेने के बाद सिंपल से आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा और आपका भाई एक एक स्टेप बहुत ही सिंपल तरीके से बताएगा, तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। तो इतना सारा काम कर लेने के बाद दूसरे वाले स्टेप के अंदर इसकी लाइट वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। कर लेने के बाद सबसे पहले कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 23% करेंगे। हाईलाइट की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस साइड में 56% करेंगे। शैडो की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 25%, वॉइस की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 15% करेंगे और इसकी ब्लैक्स की वैल्यू ना डिक्रीज करके -34 कर लेंगे। और ये सेटिंग आप जैसे ही कीजिएगा तो हम लोग का दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। आफ्टर बिफोर आप यहाँ से देख सकते हैं। और वीडियो के एंड में आपका भाई ना वन क्लिक में भी फोटो को एडिट करना सिखाएगा, तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। तो तीसरे वाले स्टेप के लिए सिंपल से हम लोग क्या करेंगे, कलर्स के आइकन पे ऐसे क्लिक करेंगे। कर लेने के बाद सबसे पहले इसकी टेम्प की वैल्यू डिक्रीज करके यहाँ से माइनस साइड में 10% कर लेंगे। टिंट की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस साइड में 14% कर देंगे और इसकी वाइब्रेंस की वैल्यू इंक्रीज करके यहाँ से प्लस साइड में हम लोग क्या करेंगे, 22% करेंगे। सेचुरेशन की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 10% कर लेंगे। और ये सेटिंग आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, तभी आप अपनी फोटो को एडिट कर पाएंगे। कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग को ऊपर साइड में कोने में ना मिक्स टूल के आइकन पे क्लिक करना होगा और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आप लोग के सामने ढेरों सारे कलर्स नजर आएंगे और इन्हीं कलर का यूज करके आपका भाई टोन को क्रिएट करना बताने वाला है। तो यहाँ पे आप वीडियो को अच्छे तरीके से देखिएगा। सबसे पहले ब्लू कलर को सिलेक्ट करके सैचुरेशन की वैल्यू डिक्रीज करके -100 कर देंगे।
एक्वा ब्लू कलर को सिलेक्ट करेंगे, इसकी भी सेचुरेशन की वैल्यू डिक्रीज करके -100, ह्यू की वैल्यू भी डिक्रीज करके -100 कर दीजिएगा। इसके बाद आप लोग को ग्रीन कलर को लेना होगा और लेने के बाद यहाँ पे आप सेटिंग को देखिएगा, बिना सेटिंग को देखे हुए आप फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे। इसकी लुमिनेंस की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 100% कर देंगे, सेचुरेशन की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 100% और इसकी ह्यू की वैल्यू हम लोग ऐसे डिक्रीज करके ना इसे हम लोग माइनस साइड में 56% कर देंगे। Then दोस्तों इसके बाद आप लोग को क्या करना होगा, येलो कलर को लेके और इसकी जो सेचुरेशन है ना इसको डिक्रीज करके हम लोग -100 कर देंगे। इसकी ह्यू की वैल्यू हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज करके प्लस साइड में इसे प्लस साइड में 19% कर देंगे। और इसके बाद आप लोग को क्या करना होगा, ऑरेंज कलर को लेना होगा जो कि हम लोग का फेस वाला कलर होता है, और इसे लेने के बाद सेचुरेशन की वैल्यू डिक्रीज करके -14 कर देंगे, लुमिनेंस की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 43% करके और डन क्लिक कर देंगे। और डन आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपकी पूरी फोटो एक टोन में आ जाएगी और अगला टोन भी आपका भाई क्रिएट करना बताएगा। उससे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, मिक्स टूल के बगल में ग्रेडिंग के आइकन पे क्लिक कर देंगे। कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग हाईलाइट वाले सेक्शन में आइएगा, अपनी फिंगर से पकड़ के ऐसे घसीट के यहाँ से ब्लू साइड में कर दीजिएगा, जिसकी ह्यू की वैल्यू 220 रखिएगा, सेचुरेशन को 66% रखिएगा और ऊपर साइड में डन वाले आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो गाइज अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख लिए तो एक स्टेप और आप वीडियो को देख लीजिएगा, आप कंप्लीट एडिटिंग सीख जाएंगे। उसके बाद आपका भाई वन क्लिक में भी एडिटिंग सिखाएगा। उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, इफेक्ट के आइकन पे आएंगे, विग्नेट की वैल्यू ऐसे हम लोग कम करके इसे माइनस साइड में 36% कर लेंगे। टेक्सचर की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 10% कर देंगे, क्लियरिटी की वैल्यू डिक्रीज करके -10 करेंगे, डीआईएस की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 10% कर लेंगे और हम लोग का कंप्लीट एडिटिंग हो जाएगा। देख सकते हैं हम लोग का यहाँ पे ना ये वाला टोन का तो एडिटिंग हो चुका है, तो इसे आप लोग सेव कर लीजिएगा। अगर आप वो जो ब्लैक वाला टोन देखें उसको क्रिएट करना चाहते हो तो कलर्स के आइकन पे आके मिक्स टूल के आइकन पे क्लिक करके ग्रीन कलर को सिलेक्ट कीजिएगा, सेचुरेशन की वैल्यू डिक्रीज करके -100 करके डन क्लिक कर दीजिएगा और ये टोन वाला भी फोटो एडिट हो जाएगा। और दोनों फोटो का प्रीसेट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहां से प्रीसेट को डाउनलोड करके आप वन क्लिक में एडिटिंग कर सकते हैं। फोटो को सेव करने के लिए शेयर के आइकन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर दीजिएगा, आपका फोटो गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.